नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है Prashant Arts के इस नए वीडियो में। दोस्तों, मुझे कई COMMENT या सवाल आते हैं कि जब भी हम अपने कंप्यूटर के स्क्रीन के ऊपर काम करते हैं तो बहुत अच्छा फ़ोटो दिखता है, जैसे कस्टमर को दिखाने के लिए मोबाइल में लेते हैं तो पूरी की पूरी फ़ोटो की वाट लग गई होती है, तो पता ही नहीं चलता कि ऐसा क्या हुआ और अ, क्या करना चाहिए था। मतलब चलूँ तो स्क्रीन के अकॉर्डिंग चलूँ या डिस्प्ले, मोबाइल के डिस्प्ले के अकॉर्डिंग चलूँ, क्योंकि हम जो भी दिखा रहे, जो मोबाइल पे दिख, देख रहे, कस्टमर के पास भी मोबाइल ही है और उसको भी वैसा ही दिखेगा जैसे मोबाइल में दिख रहा है। पर कंप्यूटर स्क्रीन की बात करें तो वहाँ पे तो हम अच्छे से वर्क किया होता है। हम चाहते हैं कि ऐसा ना हो कि डिस्प्ले पे अलग दिखे और मोबाइल पे अलग दिखे, तो उसके लिए क्या कर सकते हैं। और उससे पहले अपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो ज़रूर SUBSCRIBE कीजिए, इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए, जितना हो सके अच्छे से मैं ट्राई करूँगा इसको एक्सप्लेन करने के लिए। नॉलेजेबल रहेगी ये वीडियो, अच्छी लगती है तो ज़रूर से LIKE कीजिए। और देखते हैं कि जब भी हम कंप्यूटर से मोबाइल में फ़ोटो लेते हैं वहाँ पे तीन मेजर डिफरेंस लगते हैं कि एक है कि फ़ोटो का जो ब्राइटनेस है वो लो हो जाता है, ब्राइटनेस कम दिखने लगता है, पहली चीज़ है। दूसरी चीज़ है कि उसका कॉन्ट्रास्ट बढ़ा हुआ होता है, ओके, मतलब डार्क पार्ट और डार्क हो जाता है, लाइट पार्ट और लाइट, और मतलब उसमें से मज़ा ख़त्म होने लगता है, डल लगने लगता है। और तीसरी चीज़ है कि ओवरऑल फ़ोटो के ऊपर रेड टोन आया होता है, जिसकी वजह से अपना फ़ोटो फ्रेश नहीं लगता है, जितना सैचुरेटेड नहीं लगता है, या उतना मतलब जैसे हम एडिशनल कलर अप्लाई करते हैं फेस के ऊपर, बैकग्राउंड के ऊपर, वो उतने उभर के नहीं दिखते, उतना वाइब्रेंट सैचुरेशन। तो उसको कैसे फिक्स कर सकते हैं? और फ़ोटो हम चाहते हैं कि डिस्प्ले पे भी वही दिखे जो मोबाइल में भी वही दिखे, ओके। तो इसका सॉल्यूशन के ऊपर बात करते हैं कि पहली चीज़ है कि पहली चीज़ है मोबाइल का डिस्प्ले, सॉरी कंप्यूटर का डिस्प्ले। अगर हम आपको अच्छा color correction करना है, जो डिस्प्ले पे दिख रहा है वही मोबाइल में देखना है, तो आप आईपीएस पैनल का डिस्प्ले खरीद लीजिए, ओके। उससे क्या होगा, जो एक्चुअल कलर हमें दिखेंगे, जो डिस्प्ले पे दिख रहा है वही मोबाइल में दिखेगा और वही प्रिंटर में भी दिखेगा, ओके। तो अगर हमारे पास आईपीएस पैनल का डिस्प्ले नहीं है, हम लैपटॉप पे काम कर, कर रहे हैं या एलईडी स्क्रीन पे काम कर, कर रहे हैं, तो उसका प्रॉब्लम क्या हो जाता है, हम थोड़ा भी एंगल चेंज कर देते हैं। समझ लो ये डिस्प्ले है तो मैं थोड़ा एंगल चेंज करूँगा तो अलग कलर दिख, दिखने लगते हैं, ऊपर से देखूँगा तो कई बार वो निगेटिव ही दिखने लगता है या कलर चेंज लगने लगते हैं, तो एक्चुअल कलर हमें पता नहीं चलता है। तो एक्चुअल कलर पता नहीं चल रहा है तो उसका सोल्यूशन मतलब कैसे करें। हम तो उसके अकॉर्डिंगली जो दिख रहा है, ब्राइटनेस कम दिख रहा है तो हम बढ़ाएंगे, पर बढ़ाने के बाद भी वो कम ही है, बाद में पता चलता है मोबाइल में लेने के बाद, तब क्या करें, मतलब बहुत दिमाग ये हो जाता है कि क्या करें, कैसे करें। तो इसका एकदम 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 इजी से इजी सॉल्यूशन, एकदम इजी सॉल्यूशन है। पहले तो ये डिस्प्ले अगर हो सके तो आईपीएस पैनल का ही खरीद लीजिए एक्चुअल color correction के लिए। अगर नहीं है और लैपटॉप या नॉर्मल नॉर्मल डिस्प्ले पे हम काम कर रहे हैं जिसका color correction ठीक नहीं दिखता है या नहीं अच्छे से होता है, तो उसमें एक ट्रिक इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यह बात समझने की है, हमें पता नहीं कि कलर कम है या ज़्यादा है, पर फोटोशॉप को पता है कि वहाँ पे अपने फ़ोटो के ब्राइटनेस कम है, ज़्यादा है, सैचुरेशन कम है, उसका एक डिटेल होती है, वो उसके अकॉर्डिंगली वो ग्राफ होता है, उसके अकॉर्डिंगली उसको ध्यान में रखते उसको कैसे कर सकते और इजी कर सकते हैं। इजी कैसे करना है, क्योंकि जो बिगनर है वो क्या करते हैं, सिलेक्टिव कलर में जाते हैं, रेड ज़्यादा दिख रहा है वो थोड़ा कम कर दो, कलर बैलेंस कंट्रोल भी करके कलर बैलेंस में जाएंगे, आ, कौन सा टोन दिख रहा है, येलो टोन दिख रहा है, वो थोड़ा कम ज़्यादा करेंगे, फिर ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट में जाएंगे, उधर थोड़ा उंगली करेंगे, मतलब अलग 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 जगह जाके कई बार कैमरा रॉ में जाते हैं, उधर थोड़ा एडजस्टमेंट कर देते हैं, वो मतलब वही सब सभी ऑप्शन वही वहीं पे होते हैं, तो उधर से कुछ ट्राई करते हैं। इतना सब सभी ऑप्शन इस्तेमाल करने के बाद भी लगता है अभी तो कुछ ही नहीं हुआ, अभी तो जस्ट शुरुआत की है, बहुत color correction करना बाकी रह गया था। तो हम एक ही ऑप्शन का इस्तेमाल करके ज़्यादा दिमाग में लोड ना लेते, अच्छे से करना चाहते और इजी तरीके से कर, करना चाहते तो कैसे कर सकते हैं, ये चीज़ को मैं कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर आके आपको बताऊंगा। फिर भी उससे पहले बोलता हूँ कि SUBSCRIBE नहीं किया है चैनल को, SUBSCRIBE कीजिए। मेरा प्रशांत कलर आर्ट्स करके और एक चैनल है, उसे भी SUBSCRIBE कीजिए, वहाँ पे भी नॉलेजेबल कंटेंट मैं शेयर करता रहता हूँ। अभी रिसेंटली ओपन किया है वो चैनल, और लाइक सभी वीडियो को करना है, वही आपका सपोर्ट है। आप बोलेंगे आप हमें वैल्यू देते हैं, सिखाते हैं, हम क्या आपको सपोर्ट करें, तो आपको हर वीडियो को लाइक करना है, SUBSCRIBE नहीं किया तो करना है, बस इतना ही करना है। चलते कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर और देखते हैं डिटेल में।
तो दोस्तों हम आ चुके हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर और एग्जांपल के लिए मेरे पास ये रोहित शर्मा का फ़ोटो है जो मैंने इंटरनेट से डाउनलोड किया था और एज it is photo है। तो हमें इसका color correction करना है तो कैसे कर सकते हैं। मेन जो है फ़ोटो में कई बार बोलता हूँ कि फ़ोटो को नॉर्मल करके लेना है, जिसका टोन है, मिड टोन, शैडो, हाईलाइट, इसको एडजस्ट करना करके नॉर्मल करना है।
और उसके बाद आगे का वर्क करना है, चाहे तो फेस पे कलर अप्लाई कर दो, ब्राइटनेस सैचुरेशन अपने अकॉर्डिंगली बढ़ाओ, वो बाद की बात है। पर मेन जो बेस है वो उसका टोन एडजस्ट कैसे करना है। हम क्या करते हैं कि टोन एडजस्ट करने के लिए कंट्रोल बी दबाते हैं। अभी दिख रहा है कि रेड टोन ज़्यादा है तो हम रेड के अपोजिट साइन की तरफ लेके जाते हैं। ठीक दिख रहा है, ठीक दिख रहा है, पर कहाँ पे ठीक है, यहाँ पे ठीक है कि यहाँ पे ठीक है कि यहाँ पे ठीक है, कितना एग्जैक्ट कितना करना है। यहाँ पे देखेंगे वैल्यू तो 40 करना है, 50 करना है, 60 करना है, 80 करना है, 100 करना है। तो एग्जैक्ट कैसे पता चले कि सही वैल्यू क्या है। यहाँ पे भी आप देखोगे तो शैडो पे अलग आरजीबी तीन चैनल रहते हैं, मिड टोन के तीन रहते हैं और हाईलाइट के तीन रहते हैं। तो पर इसका इधर इधर कर दिया, इसका इधर कर दिया, इसका इधर कर दिया, तो कहाँ पे कौन सा कब कितना कैसे बढ़ाना है एग्जैक्ट कैसे पता चलेगा। हाँ, अपने अकॉर्डिंगली देख देखते हैं डिस्प्ले पे रेड दिख रहा है, पर आपका डिस्प्ले ऑलरेडी ज़्यादा रेड दिखा रहा है तो, तो हम इतना बढ़ा दिया तो इतनी वैल्यू थर्टी वैल्यू एकदम सही है कि नहीं है, ये कैसा पता चलेगा। और यहाँ पे भी कई ऑप्शन है। शैडो यहाँ पे देखेंगे तो शैडो का जो शैडो है उसके ऊपर का टोन इधर से चेंज कर सकते हैं, जो मिड टोन है यहाँ का उसका अलग से चेंज कर सकते हैं। और हाईलाइट है नाक के ऊपर, माथे के ऊपर, वो हाईलाइट का कौन सा टोन रखना है, ये तो बहुत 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 कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। एक तो ये ऑप्शन हो गया। कई बार जाते सिलेक्टिव कलर में जाते हैं, इधर से रेड टोन दिख रहा है तो इधर से कम ज़्यादा करते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन है, कौन से टोन का कौन सा कम ज़्यादा करना है, ब्राइटनेस कम करना है कि टोन ज़्यादा करना है। इधर ब्राइटनेस कम लग रहा है तो हम शैडो हाईलाइट में जाते हैं, उधर से एडजस्टमेंट करते हैं। कई बार सैचुरेशन कम दिख रहा है तो इधर से करते हैं, कई बार कर्व से करते हैं। तो इतने ढेर सारे ऑप्शन में दिमाग की खिचड़ी बन जाता है और color correction तो वैसा का वैसा रहता है। तो अभी मैं बताऊंगा कि क्या करें ऐसे जो इजी इजी मतलब एकदम एक मिनट के अंदर color correction हो, करीबन 30 सेकंड में। तो उसके लिए मैं यूज़ करूंगा लेवल, कंट्रोल और एल दबाएंगे तो लेवल आ जाएगा, नहीं तो इमेज में जाएंगे, एडजस्टमेंट में जाएंगे तो यहाँ पे लिखा है देखो कंट्रोल एल लेवल, दोनों एक ही है। ओके, तो आप यहाँ पे देखेंगे, पहले तो मैं इसका डुप्लीकेट बना के रखता हूँ, बाद में क्या हुआ और पहले कैसा था फोटो डिफरेंस दिखाने के लिए कंट्रोल एल करता हूँ। और अभी देखेंगे कि ग्राफ है ये जो कंट्रोल बी करने के बाद आते थे रेड ग्रीन ब्लू, तो ये चैनल है। यहाँ पे आप देखेंगे तो रेड चैनल, ग्रीन चैनल और ब्लू चैनल है। तो उसमें भी हाईलाइट ये शैडो, मिड टोन और हाईलाइट। सेम वैसे ही जैसे कंट्रोल बी दबाने के बाद शैडो, मिड टोन, हाईलाइट और ये तीन चैनल और हाईलाइट के तीन चैनल, मिड टोन के तीन चैनल और शैडो के तीन। तो सेम वैसे ही कंट्रोल एल दबाने से आप देखेंगे कि यहाँ रेड है, उसका shadow, mid tone, highlight green का और ब्लू का। यहाँ पे अलग-अलग ग्राफ दिखाता है यहाँ पे कि कौन सा कलर कम ज़्यादा है उसके अकॉर्डिंगली। ये आरजीबी नहीं करना है, पहले रेड पे क्लिक करना है और देखना है कि कहाँ पे डिटेल, डिटेल मिसिंग है। तो आप यहाँ पे देखेंगे तो थोड़ा यहाँ पर, यहाँ का ग्राफ है वो मिसिंग है, तो अपने अकॉर्डिंगली थोड़ा एडजस्ट करना है जैसे photoshop हमें बता रहा है उतना। ओके, उसके बाद ग्रीन पे आना है। ग्रीन पे आए, आएंगे तो आपको पता चलेगा कि इतना ग्राफ मिसिंग है, अपने फोटो में इतना ग्रीन कलर कम है, तो हमें उसको बढ़ा देना है। और ये हाईलाइट है, हमें ओवरऑल फोटो को नहीं बढ़ रहा है, बढ़ा रहे, हर एक चीज़ को बढ़ा रहे कि हाईलाइट, मिड टोन और शैडो। तो ये हाईलाइट का है, हाईलाइट में ग्रीन मिसिंग दिखा रहा था इतना, तो हमने वो अब मिसिंग ग्राफ है ना उसको फिल फुलफिल करना है। ओके, ग्रीन का हो गया, अभी ब्लू का, ब्लू का अपने अकॉर्डिंगली थोड़ा बहुत कर लिया, यहाँ पे थोड़ा मिसिंग है, फिर भी अब फोटो को ध्यान में रखते हुए थोड़ा एडजस्ट कर लीजिए। और एक ही चीज़ को ध्यान रखना है, जो भी मिसिंग है यहाँ पे, अभी यहाँ पे कई बार यहाँ का डिटेल इतना मिसिंग दिखाता है, तो इसको फुलफिल करना है। ओके, अभी ग्रीन पे ऊपर देखते हैं कि हाईलाइट और ये ओवरऑल है आरजीबी का, उसको अपने अकॉर्डिंगली मिड टोन थोड़ा एडजस्ट वगैरह कर, करना है और ओके करना है। कम से कम ज़्यादा से ज़्यादा 20 या 30 सेकेंड लगेंगे इतना करने में। कंट्रोल एल करना है, हर एक चैनल पे जाना है, रेड पे कहाँ पे मिसिंग दिख रहा है उतना फिल करना है, सिर्फ फिर ग्रीन के ऊपर और फिर ब्लू, ब्लू के ऊपर कितना कितना मिसिंग दिख रहा है उतना एडजस्ट करना है, ओके करना है। ऐसे और इतना करने के बाद आप देखेंगे कि ये ओरिजिनल फोटो में आप देखेंगे तो रेड टोन दिख रहा है और यहाँ पे करेंगे तो रेड टोन निकल गया है। 20 सेकेंड में ओवरऑल शैडो, मिड टोन और हाईलाइट का काम हो जाता है। ये इसका मतलब फोटो जो है शादी के मंडप में खींचा हुआ हो या कहीं पे भी खींचा हो, लाइट के पोल के नीचे, जो भी टोन है, brightness, contrast, sorry brightness, mid tone और शैडो को एडजस्ट करने का सही माध्यम है कंट्रोल यूज है। उससे और एडवांस में करना है तो कर्व में जाके कंट्रोल एम करेंगे तो आ जाएगा। यहाँ पे भी सेम है, रेड ग्रीन ब्लू, और उसको अपने अकॉर्डिंगली एकदम परफेक्ट कर सकते हैं। पर ये थोड़ा सा आपको कॉम्प्लिकेटेड लगेगा, ये मैं बाद में एक्सप्लेन करूंगा। पर अभी ज़्यादा जो बिगनर्स है और जिसको ज़्यादा नहीं आता है और अच्छा करना चाहते हैं तो सिंपल ये है, कंट्रोल यू करके सब एडजस्ट करना और जो ग्राफ मिसिंग है वो उसको फुलफिल करना, तो अपना फोटो है जो नॉर्मल हो जाता है। हंड्रेड परसेंट करेक्ट होता है ऐसा नहीं, उसके बाद अपने अकॉर्डिंगली थोड़ा एडजस्टमेंट कर सकते हैं कि देखते ज़्यादा एक्सपोज लग रहा है तो उसको थोड़ा एडजस्ट कर लो, सैचुरेशन कम लग रहा है तो कंट्रोल यू करके थोड़ा सैचुरेशन बढ़ बढ़ा दो। ये ओवरऑल थोड़ा एडजस्टमेंट कर, कर सकते हैं। पर फोटो को नॉर्मल करना है तो ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है, कम टाइम में अच्छे से बहुत अच्छा हो जाता है। मैं भी यही इस्तेमाल करता हूँ, आपको भी यही एडवाइस देता हूँ। और जो कई बार क्या होते हैं, हम ये डिस्प्ले पे काम कर रहे हैं वो आरजीबी पे काम कर रहे होते हैं। यहाँ पे मोड आप देखेंगे तो सॉरी मोड देखेंगे तो आरजीबी है, हमें सी एम वाई के में काम करना है। अगर प्रिंटिंग के लिए है तो वो सी एम वाई के है। हमारा डिस्प्ले कौन से कलर से बनता है, रेड ग्रीन ब्लू। और प्रिंटिंग में क्या होता है, साइन मेजेंटा येलो और वो ब्लैक, ये चार कलर से प्रिंट होता है। तो प्रिंटिंग में अलग कलर दिखते हैं। सी एम वाई के में रखा है तो ठीक है, फिर भी हमें कस्टमर को बोलना है कि प्रिंटर के अकॉर्डिंगली उसका आरजीबी color correction कर दो और प्रिंट दे दो, ताकि प्रिंटिंग में गलत ना हो सके। आशा करता हूँ कि छोटी सी ट्रिक आपको बहुत हेल्पफुल रहेगी अपने वर्क के लिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, COMMENT कीजिए जो भी विचार है आपका, और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए और मेरे दूसरे चैनल को भी SUBSCRIBE कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अलग टॉपिक के ऊपर। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।